उत्तराखंड के परिवहन मंत्री चंदन रामदास के पहली बार रामनगर पहुँचने पर विधायक दीवान सिंह बिष्ट और भाजपा कार्यकर्ताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया। इस दौरान रोडवेज स्टेशन का निरीक्षण करते हुए परिवहन मंत्री ने अधिकारियों को व्यवस्था दुरुस्त करने के निर्देश दिए। साथ ही उन्होंने कहा कि रामनगर का रोडवेज स्टेशन कुमाऊं और गढ़वाल के प्रवेश द्वार पर स्थित है और स्टेशन को बेहतर बनाने के साथ ही यात्रियों को सुविधा देना उनकी प्राथमिकता है। वहीं उन्होंने करोड़ों के घाटे में चल रहे परिवहन निगम को उबारने के लिए निगम की आय बढ़ाने को लेकर काम करने की बात भी कही। वहीं इस मौके पर उन्होंने कहा कि रामनगर के स्टेशन को बस पोर्ट बनाने के लिए केंद्र सरकार की ओर से 26 करोड़ रुपए की धनराशि देने की घोषणा की गई थी, लेकिन बाद में ये नहीं हो सका। हालाँकि रामनगर डिपो को तीन करोड़ की धनराशि मिली है, जिससे यहाँ पर सुविधाओं का विस्तार किया जाएगा।
देखिए, रोडवेज रामनगर के लिए पहले ही शासन ने पैसा स्वीकृत किया है। लगभग छत्तीस करोड़ की स्वीकृत हुई थी, है छब्बीस करोड़ की स्वीकृत हुई थी, मगर नीतिगत रूप में पीपीपी मोड के लिए ये प्रस्ताव था। दुर्भाग्य से पीपीपी मोड में यहाँ कोई आया नहीं है। और मेरा अब ये मानना है कि जो तीन करोड़ रुपया शासन ने जारी किया है, तब तक हम रोडवेज की ओर से यहाँ के रोडवेज डिपो का हम काम शुरू करें और जो शौचालय के लिए पैसा दिया उसका टेंडर हुआ है। मैं चाहता हूँ कि कुमाऊँ और गढ़वाल का मुख्य केंद्र रामनगर है, इस बड्डे को, बस अड्डे को सुसज्जित, सुविधाजनक और अच्छे स्वरूप में हम करने का प्रयास करेंगे। आने वाले समय में रामनगर बस अड्डे की सूरत बदलेगी।
प्रदेश के परिवहन मंत्री चंदन रामदास के पहली बार रामनगर पहुँचने पर जहाँ एक और पार्टी कार्यकर्ताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया, तो वहीं परिवहन मंत्री चंदन रामदास ने रामनगर रोडवेज डिपो का निरीक्षण करते हुए अधिकारियों को व्यवस्थाएँ दुरुस्त करने के निर्देश दिए। उन्होंने बताया कि रामनगर डिपो कुमाऊं और गढ़वाल के प्रवेश द्वार पर स्थित है, इसलिए रामनगर के डिपो को अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस होकर इसे बनाया जाएगा। उन्होंने बताया कि बस पोर्ट के लिए 26 करोड़ रुपए की राशि केंद्र से मिली थी, लेकिन पीपी मोड के चलते कोई ठेकेदार नहीं होने के कारण ये काम रुक गया। उन्होंने कहा अभी तीन करोड़ की राशि सरकार द्वारा फिर जारी की गई है, उससे रामनगर के रोडवेज डिपो को बेहतर बनाने के साथ ही यहाँ यात्रियों के लिए बेहतर सुविधाएँ देना उनकी प्राथमिकता रहेगा। रामनगर से राजीव अग्रवाल के साथ कैमरामैन बंटी अरोड़ा, न्यूज़ 31 उत्तराखंड।